नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत शवागते दोसों आज की इस वीडियो को आप बिलकुल ही मिशना करें और दोसों शुरूश लेकर अंत तक जरूर दिखेगा जे दोसों हम आप शबी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले है दोस्वों यहाँ बात आपने पूरी YouTube पर कही नहीं शुना होगा क्यों दोस्वों यह शी जनकारी कोई नहीं पताता तो दोस्वों आज की इस विडियो को आप बिल्कूल ही अकेले में देखें कि दोस्तों आपकी जुनकाल की शबसे बड़ी खुशकबरी अब आपको मिलने वाली है जी दोस्तों आप तो यह बात जानते हैं कि किश्मत का लिखा कोई बदल नहीं शक्ता जो भगवान हमारी किश्मत पे लिखते हैं वो हमें एक ना एक दिन जरूर मिलते हैं भले ही केत मिल चुका है कि आपके जुनकाल में अब घुझाu मत म करनेदाेख मकेशछर हैं और पूरी तरह परवर्तित होनेवाले हैं ट्विइ विदध होँगे। दोसों आप शुपिको पता दे की आज किस हमारे ज्वणेशी। आपको जोभी जैनकारी मिलने वाली है दोसों आपके मन को मन के हिर्दय को खुष करने वाले शाबित हो दोस्तों बश्वर्ते हम आप शभी से बस यहीं बिनितिक करेंगे कि दोस्तों जैसे आप वीडियो को अंत्य तक देखेंगे तो दोस्तों यह बात आपको शौन में आएगी कि यह वीडियो कितना महत्पुन आप शभी के लिए था जे दोसों हम आप शिभी को बता दें कि या देविय महिला या शमतकारिक महिला का शंगम आपकी जुनकाल पर होना दोसों आप शिभी की जुनकाल में बृद्धी को दरफशाता है जे दोसों शबसे पहले दोसों आप शिभी को बता दें कि परमात्मा का यहा भारी शंगम हमारे जुनकाल में तभी आते हैं जब दोसों हम अच्छे कर्म करते हैं जे दोसों जब हमारे अच्छे कर्म का प्रणा भारी हो जाता है तब दोसों इश्वर हमें शंकेत देते हैं क कि हमारे अच्छे दिन आने वाले हैं जो जो तो और अब आपका अच्छा श्मय आने वाले आच्छा दिन आने वाले हैं तो इस तो ऐशे में आप Beit गलती ना करें बैसे घम मांत्मा का सर्वाज्ट तरीके से शद wp specifically करें जो और आजका इस वीडियो ऐसे नहीं मुख़्ें दिलाने वाले हैं आपके घर के महल पारियुन में आपके परतेग चित्म यहाच्य मतकारिक महिला क्या-क्याच्य मतकार करने वाले हैं हर एक जानकारी वीडिव में श्माहित यह विडियो को अंति तक देखना आपका दाय तो बनता है रिखे पहले दोस्वेशन देब के सच्चे भक्ति विडियो को देख रहे हैं दोस्वेशन वीडियो को एक राइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मंज से जैशन देव लिधे भगवान शनुदेव की अ बहुत ज्यादा गौर्ष सुने कि दोसों कोई लाख करे चतुराई तकदीर का लिखा ना मिटेरे मेरे भाई राजा हो या रंक उसके वहां होगी शब्र के कर्मों की शुनवाही जीवन में शब्र से ज्यादा भागिवान वही है जिसके पास भोजन के शाथ भूख है विज या दोसों तो दोसों अगर आपको यहां बात हैं अच्छी लगी हो या बातों को आप शमच पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जैश्री कृष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों से शाथ बात करते ह की या देवी महिलाशी आपका श्रंगम आप शिव की जुनकाल में कौन-कौन शी बड़ी बदलाव करने वाले हैं दोस्तों यह में कोई भूमे शंबंदी घरित परोफ्त का काम शंपन हो सकता है धर्म कर्म शंबंदी कारियों में भी आपकी विसे से समय परूची रहेंग इसको प्राद दोस्तों यह में अगर आपके शावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में आए के शाथ साथ खर्चे भी बढ़ेंगे अपनी फिजुल करची पर आपको यह में अंकुछ लगाना चाहिए दोस्तों किसी खास प्यक्ति के दोवरा ही आपको कुछ और इसको प्राहं दोस्तों यश्म है आपको बता दें कि किसी के भी शाथ मिलजुन कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों यश्म में आप अपने विचारों पर अड़े रहने के विज़े किसी के साथ भी आपका एकमत नहीं होगा इसलिए खुद ही काम को प पैरे रखने की औषिप्टा आउगी और इसकी प्राहं यश्म है आपको बता दें कि दोस्तों आपकी राज्ची के लिए जो समयह होंगे जो गठाय हो गयाँ अच्छे ग्राह इस्तिती। होंगी दोस्ते इसमें बता दें कि आपकी युगताव फिर छम्ता खुल कर लोगों के स्रामनें जाहिर होने वाली है दोस्तों विध्यार्थियों को केरेश मंदी किसी शमश्या का शमाधान भी यश्मी मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय भी यश्मी खाशिल करने वाले हैं दोस्तों प्रन्तु आलशवा पिर ज्यादा मोज मस्ती के समय को यश्मी वुष्ट ना करें यह आपके लिए वैतर होंगी क्योंकि दोस्तों यश्मी आप जो है अपनी को रुपयों करने का शिमई होगा तो दोस्तों यय श्मे में को बिल्कुल ना ग officer और अपने कार्यों के प्रति अपने द्यान को कश्वर्व किए देखें दूस्तों अगडर किश्री वहां या पीछ िोंव शुंपते की घ्र क्योंकि दोस्तों निम्हें आपको लाब की तती नहीं होंगी और इसके प्राहन दोस्तों आपको बता दें कि दोस्तों यदि आप काम नए तरीके से शुरू करना चाहते हैं तो उस्षे दोस्तों आपके लिए मन चाहें दीजर्ड पाना आशान होगा और इसके प्राहत दोस्तों यश्यमे आपके लिए जय से महोंगे आपको बता दें कि दोस्तों यश्मे इमोशनल होने के बजाए चतुराई वफिर्यक्षे आपको काम लेना चाहिए दोस्तों विवाक्टि से से लिया हुआ काम आपके पक्ष में होगा दोस्तों आपको बदा दें कि किसी इस्तिदार से शमदी सुब समचार भी सुनने से आपका मन परशन रहेगा दोस्तों बटवार शमदी कोई भी कार यह में मजदता से हलो सकती है दोस्तों इसमें आपको प्रयाश करना चाहिए कि अभी इनका जो है बटवारा ना हो तो दोस्तों इसको ब्राद यश्मी आपके लिए आपके श्वास्त और आपके कार्योंक में हानी का कारण बर्चपता है इसलिये दोस्तों यश्मी आपको ध्हरी बना कर रखना चाहिए और इसको ब्राद यश्मी आपके लिए पस्तों बता दें कि आपको कई शारी बातों की चिंता कानुभव होगा दोस्तों अधिक विचार करके आपके वल चिंता बढ़ा रहे हैं दोस्तों यदि समस्या का शमदान खुद से नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों किस्ची की मद्द लेना यश में आपके लिए आउश्य होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर प्रस्तिती का हल रुने की आप कोशिश करें और इसमें आप अच्छी हल भी डून पाएंगी और इसके प्राण दोस्तों यह शमय आपके लिए जमेंगे आपको बता दें कि आपका शंतुलित वहवार सुब और असुब दोनों पक्षों में बहतर शंतुरन बराकर रखेगा तो अगर दोस्तों अस्तान परविर्तन शमंदी कोई भी उजनाब बन रही है तो दोस्तों यह शमय है आपके लिए उस पर कोई भी महत्पुन कारी शंपन हो जगता है राज की मामलों में भी केश्रमंदी स्तियां आपके पक्ष में रहेंगी शाथी दोस्तों दोसरों के मामली में हस्पेक्ष ना करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए शाथी दोस्तों आप जोई शमय है अपनी आर्तिक स्तिति का भी ध्यान रखें किसी भी कारे में व्यर्थी पेशा खर्चना करें यह आपके लिए बैतर होंगी आपके लिए उसमय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आप शम्मदिल सभी बातों में संदुलल बराया रखने की आपके जो कोशिज होंगी यह इसमय सपल होंगी फिर भी दोस्तों विचारों में शकारत मकता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यांता आप शकता होंगी फिलाल दोस्तों परिस्ति कठन नहीं है लेकिं दोस्तों यह इतना आशान भी नहीं है शमस्याओं की तरफ अधिक ध्यान देकर उनको दूर करने के आपको यह इसमय कोशिज करते रहना चाहिए यह आपके लिए यह इसमय वैतर होंगे और इश्क प्रावन दोस्तों यह इसमय आपकी केरेट को लेकर बाहत किने अर्थात आपके वह इशाय की तो दोस्तों यह इसमय जन सब परकों का दाइरा अधिक विस्तिरत होगा परन्तु अभी भी वह इपारिक गद्विदियों का गंपिरता वपिरबारी की शिर्म लेकर करना आपके लिए शमय जरूरी होगा दोस्तों सिनियर्स लोगों के साथ समन्द खराब नो करें तथा बदलते परिवेश में अभी लाप की उतने उम्मिद ना रखें जितने आप रख रहे हैं दोस्तों यह इसमय आपके लिए बैतर होगे कि आप कार्यों पर अपने ध्यान को उपके अंदरे रखें अगर आपके लव लाइब के लिए बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जिवन की तो दोस्तों यह इसमय घर में शुक्षानती भरा माहौल भी रहेगा जिवन साथी के शाथ अपनी हर युजना शेयर करें यह आपके लिए बैतर होगे उनके शला आपके लिए इसमय लाब दायक शाब दोंगे और इश्कुप्राण दोस्तों आपके लव लाइब के लिए समय होगे आपको बता दे कि जो इस साथी के शाथ किसी भी बात को लेकर तक्रार भी हो शकती है इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम दोस्तों आपकी जब भी सूच बुझ रहेगी तो इसके दोरा आप शबी पैस्तोतियों में विजाई भी हासित करेंगे इसलिए दोस्तों ये शमय आप अपने वाणिये पर स्यम रखें और किसी भी बात को कटूरता से ना बोले प्रेम सुमदों में भी आप ये शमय वेर्थना करें ये आपके लिए बैतर होगे और इसके प्राहदों ये शमय आपके लव लाइफ के लिए शमय होगे आपके पारिवरिक जिवन के लिए शे अचार हेगा प्रेम सुमदों में गलग फिर्मिया उत्पन हो शकती है इन्हें अपने काम पर हावी नो होने दें ये आपके लिए बैतर होगे और इसके प्राहदों ये शमय में आपके श्वास देने सेहत को लेकर बात करें तो दोस्तों ये शमय साड़ी कमजोरी और जोड़ों में दर्द के शमस्याल आपको परिशान कर सकती है आईरुविदिक इलाज आपके लिए बहुत दी उचित रहेगा तो दोस्तों इन पर आपको श्वास में ध्यान देने के आउश्रकता होगी ये आपके श्वास के लिए बैतर होगे